हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Kaksha Ganit में। बच्चों आज आप लोग पढ़ेंगे द्विघात समीकरण की जो अंतिम एक्सरसाइज है 4.4। इसमें आपको सीखना है कि मूलों की प्रकृति हम कैसे ज्ञात करते हैं, अर्थात मूलों के लक्षण कैसे ज्ञात करते हैं। मूलों की प्रकृति या मूलों के लक्षण का मतलब है कि जब कभी हम द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करते हैं तो वो दोनों मूल वास्तविक हैं, भिन्न भिन्न हैं या आ, काल्पनिक हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें यह देखना है कि मूल किस प्रकृति के हैं, ये उसकी प्रकृति कहलाएगी। तो यहां पर उसके लिए क्या करते हैं, देखो ध्यान दें, यहां पर द्विघात समीकरण का मानक रूप तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं। क्या होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो। ये दो घात समीकरण का मानक रूप होता है, होता है कि नहीं। अब यहां से अगर इस द्विघात समीकरण के मूल हमें ज्ञात करना है, मूलों की प्रकृति हमें ज्ञात करनी है, तो प्रकृति ज्ञात करने के लिए हम विविक्त कर ज्ञात करते हैं। क्या करते हैं, विविक्त कर ज्ञात करते हैं। और हमने बता रखा है आपको विविक्त कर होता है डी, जिसे हम विविक्त कर को कैसे लिखते हैं, डी से डिनोट करते हैं। और ये होता है b square minus four A c. ये b square minus four A c जो होता है वो विविक्त कर कहलाता है। तो यहां से हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस द्विघात समीकरण का हम विविक्त कर चेक कर लेते हैं, अर्थात b square minus four A c का मान हम निकाल लेते हैं। और फिर इसके बाद में हम ये देखते हैं, देखो क्या क्या देखते हैं, कैसे हम चेक करते हैं। यदि d का मान शून्य से बड़ा आता है, यदि d का मान शून्य से बड़ा आता है, तब हम ऐसा कहते हैं कि d का मान यदि शून्य से बड़ा है तब समीकरण के जो मूल होंगे, समीकरण के मूल कैसे होंगे, समीकरण के मूल वास्तविक होंगे, वास्तविक होंगे, भिन्न भिन्न होंगे, वास्तविक होंगे, भिन्न भिन्न होंगे। भिन्न भिन्न का मतलब अलग अलग, दोनों असमान मान होंगे उसके, दोनों मूल असमान होंगे, मूल वास्तविक होंगे, भिन्न भिन्न होंगे, तथा तथा ये परिमेय भी हो सकते हैं, अपरिमेय भी हो सकते हैं। उसके लिए देखो कंडीशन है। चलो फिलहाल यहां पर दो बातें सीखें कि अगर d का मान शून्य से बड़ा है तो इसका मतलब है कि समीकरण के मूल वास्तविक हैं और भिन्न भिन्न, ठीक है, भिन्न भिन्न है, ये आपको याद रखना है। और यदि यहां पर एक बात और समझें कि यदि d का मान, d का मान शून्य के बराबर आता है, कैसे आता है, d का मान शून्य है, तब यहां पर हम ऐसे कह सकते हैं, तब समीकरण के मूल, तब समीकरण के मूल वास्तविक तथा समान होंगे, वास्तविक, वास्तविक तथा समान होंगे, वास्तविक तथा समान होंगे, मतलब दोनों मूल समान होंगे। याद रखिएगा कि अगर दोनों मूल समान हैं तो इसका मतलब विविधकर जीरो है। देखो उल्टी बात भी याद रखना है, यहीं से याद, याद रखना है कि अगर समीकरण के दोनों मूल समान हैं तो इसका मतलब d बराबर जीरो। या प्रश्न ऐसा कहता है, प्रश्न में d का मान यदि जीरो मिलता है तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि समीकरण के दोनों मूल कैसे हैं, वास्तविक तथा समान है। ठीक है, इसके बाद देखो एक तीसरी कंडीशन और याद रखनी है कि यदि, यदि d का मान शून्य से छोटा आता है, यदि d का मान शून्य से छोटा आता है तब समीकरण के मूल, तब समीकरण के मूल वास्तविक नहीं होंगे, मतलब काल्पनिक होंगे। मूल कैसे होंगे, काल्पनिक। काल्पनिक कह सकते हो इसको, आभासी भी कह सकते हो, काल्पनिक या आभासी, ठीक होते हैं। तब समीकरण के मूल काल्पनिक या आभासी होते हैं, अर्थात वास्तविक नहीं होते हैं, ऐसा भी आप कह सकते हो। देखो ध्यान दें, तीन कंडीशन हमने बताई कि अगर d का मान शून्य से बड़ा है तो समीकरण के मूल वास्तविक तथा भिन्न भिन्न होंगे, अगर d का मान शून्य है तो समीकरण के मूल वास्तविक तथा समान होंगे, तो यदि d का मान शून्य से छोटा होता है तब समीकरण के मूल काल्पनिक या आभासी होते हैं, मतलब वास्तविक नहीं होते हैं। देखो अगर चाहो तो एक कंडीशन और भी आप याद रख सकते हो, यदि d का मान शून्य से बड़ा आ जाए तथा पूर्ण वर्ग आ जाए, तथा पूर्ण वर्ग आता है, पूर्ण वर्ग आता है, ठीक, d का मान शून्य आ जाए तथा पूर्ण वर्ग आ जाए, मतलब सॉरी शून्य से बड़ा आ जाए तथा पूर्ण वर्ग आ जाए। जैसे अगर d का मान मान लो थोड़ी देर के लिए चार आता है, d का मान मान लेते हैं नौ आता है, d का मान मान लेते हैं सोलह आता है, तो बताओ ये शून्य से बड़े तो हैं, और ये पूर्ण वर्ग संख्याएं भी हैं। ये कैसी संख्याएं हैं, पूर्ण वर्ग हैं। तो अगर d का मान शून्य से बड़ा आ जाए और पूर्ण वर्ग आ जाए तो हम कहते हैं कि समीकरण के मूल कैसे हैं, तब यहां लिख दें, तब समीकरण के मूल, तब समीकरण के मूल कैसे हैं, वास्तविक, वास्तविक कॉमा भिन्न भिन्न, वो देखो दोनों बातें वही है, वास्तविक भिन्न भिन्न, देखो यहां है ना, d का मान शून्य से बड़ा है तो वास्तविक भिन्न भिन्न तो होना ही होना है, और अगर पूर्ण वर्ग आता है तो वास्तविक होंगे, ये मूल होंगे वास्तविक तथा भिन्न भिन्न होंगे, तथा इनको हम परिमेय भी लिखेंगे। क्या लिखेंगे, परिमेय होंगे, वास्तविक होंगे, भिन्न भिन्न होंगे तथा परिमेय भी होंगे। तब जबकि d का मान शून्य से बड़ा आए तथा पूर्ण वर्ग भी साथ में आ जाए, ठीक है, पूर्ण वर्ग राशि मिले, मतलब चार मिले, नौ मिले, सोलह मिले, ऐसी राशियां जिनके वर्गमूल आते हों वो पूर्ण वर्ग राशियां कहलाएंगी। तो यहां पर इस कंडीशन को आपको एक और चौथी कंडीशन ये याद रखनी, ठीक है। तो बस इतनी बातें अगर यहां से आपने सीख ली, बाकी तो सब पुरानी बातें, बाकी सब पुरानी बात, ठीक है। ये चार रूल और आपको सीखना है मूलों की प्रकृति याद करना, ठीक है, नोट कर लें इसको। और इसके बाद स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 4.4, ठीक है, रब कर दें इसको, रब कर देते हैं। एक्सरसाइज 4.4 के क्वेश्चनों को देखते हैं, एकदम आसान तरीके से सारे प्रश्न करेंगे, एक एक करके सारे प्रश्नों का हल देंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, पूरी कॉन्सेप्ट और पूरे क्वेश्चनों को यहां पर हम क्लियर करवाएंगे एक एक करके, ठीक है। चलो भैया वीडियो को लाइक जरूर कर दें और देखते हैं एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर एक। देखो क्या कहता है क्वेश्चन एक, लिखा है मूलों की प्रकृति ज्ञात करिए। जो समीकरण दिए गए हैं द्विघात समीकरण, उन के मूलों की प्रकृति आपसे पूछी गई है। यदि मूलों का अस्तित्व है तो उन्हें ज्ञात भी करना है। मूलों का अस्तित्व है मतलब मूल अगर उसके ज्ञात किए जा सकते हैं तो उन मूलों को ज्ञात भी करना है। तो पहले देखो समीकरण लिख लेते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर है एक और एक का पहला प्रश्न, यहां पर तीन प्रश्न दिए गए हैं। पहले प्रश्न में ये समीकरण दिया गया है दो एक्स स्क्वायर माइनस में तीन एक्स और प्लस में लिखा है पांच बराबर जीरो। ये आपका एक द्विघात समीकरण दिया गया है। तो यहां सबसे पहले हम मूलों की प्रकृति याद करेंगे और प्रकृति याद करने के लिए हम यहां इसके मानक समीकरण से इसकी तुलना कर दें। जो द्विघात समीकरण का मानक रूप है वो है A x square plus B x plus C बराबर जीरो। इससे हमें क्या करना है, तुलना करनी है। तुलना करके हम ए बी सी के मान यहां से ज्ञात करेंगे। से तुलना करने पर देखो ध्यान दें, यहां पर ए की वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, दो। बी की वैल्यू बताओ कितनी मिलेगी, माइनस तीन। देखो बी बराबर माइनस तीन, एक्स का गुणांक है वो बी है, ये अचर पद है वो सी है, इसको सी बराबर हम पांच लिखेंगे, ठीक है। देखो ध्यान दें, विथ चिन्ह के लिखा जाता है, ये प्लस है ये माइनस है, तो यहां पर आपको क्या लिखना है, बी बराबर माइनस तीन लिखना है। यहां देखो ये दोनों प्लस के हैं तो ए बराबर आपको प्लस का दो लिखना है, सी बराबर यहां पांच लिखना है। तो ए बी सी के ये मान निकाल लिए हमने। अब हम विविध कर डी बराबर जानते हैं होता है कितना, B square minus four A C. देखिए बी की वैल्यू रखेंगे माइनस तीन, इस पर स्क्वायर लगाएं, माइनस चार ए सी, ए का मान हम दो लिखेंगे, सी का मान हम पांच लिखेंगे, ठीक है। इस तरीके से देखो माइनस का स्क्वायर प्लस बन जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ लिख दें, माइनस चार दूनी आठ, आठ पंचे चालीस लिखोगे तो आपको यहां पर देखो माइनस इकतीस मिल जाएगा। क्या मिलेगा, माइनस इकतीस। अब आप बड़े आराम से ऐसा कह सकते हो कि जब हमने डी की वैल्यू निकाली तो ये डी की वैल्यू माइनस में आई तो बड़े आराम से कह सकते हो ये तो शून्य से छोटी है। कैसी है, शून्य से छोटी। और अंतिम वाले हमने पॉइंट पे, तीसरे पॉइंट पे लिखाया है कि यदि डी का मान शून्य से छोटा आता है तो समीकरण के मूल वास्तविक नहीं होते, मतलब काल्पनिक होते हैं। तो आपको यहां क्या लिखना है, चूंकि डी का मान शून्य से छोटा है अतः समीकरण के समीकरण के मूल कैसे होंगे, काल्पनिक होंगे। समीकरण के मूल काल्पनिक होंगे।
काल्पनिक होंगे, मतलब वास्तविक मूल नहीं होंगे। और यदि मूल वास्तविक नहीं होंगे तो उनको हम ज्ञात नहीं कर सकते, मतलब मूलों का कोई अस्तित्व नहीं है। ऐसा भी आप यहां लिख सकते हो कि मूलों का अस्तित्व नहीं है, क्योंकि मूल काल्पनिक है तो उनका अस्तित्व नहीं है, ऐसा हम लिख सकते हैं। तो अब यहां पर हमें मूल ज्ञात नहीं करना है क्योंकि ज्ञात हो ही नहीं सकते, है ना, काल्पनिक मूल होंगे इसके। चलो आगे आते हैं दूसरे प्रश्न पे। देखो दूसरा प्रश्न करके दिखा देते हैं, इसका दूसरा पार्ट जो है इसको नोट कर लो, ठीक है। चलो इसको नोट कर लिया। तो अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। इस पर देखो दू, दूसरा जो पार्ट है इसका, पहले सवाल का दूसरा पार्ट है, उसमें भी बात तो वही करनी है, लेकिन अगर मूलों का अस्तित्व है तो उन मूलों को हमें ज्ञात करके दिखा देना है। देखो समीकरण है तीन एक्स स्क्वायर माइनस में चार इंटू अंडर रूट तीन एक्स और प्लस में लिखा है चार और बराबर यहां लिख दें जीरो। ये आपका द्विघात समीकरण है। हमें क्या करना है, A x square plus B x और प्लस सी बराबर जीरो से इसकी तुलना करनी है। क्या करना है, इसकी तुलना करनी है। तो यहां पर अगर हम तुलना करेंगे, देखो ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, ए बराबर तीन। यहां देखो बी की वैल्यू कितनी मिलेगी, बी बराबर हो जाएगा माइनस चार रूट तीन। और यहां देखो सी की वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, चार। ए बी सी के तो ये मान हो गए। इसके बाद हम अब विविध कर निकालेंगे डी, और डी बराबर होता कितना है, B square minus four A C. अब देखो बी की वैल्यू हम माइनस चार अंडर रूट तीन और इसका स्क्वायर लिख देते हैं। देखो ये स्क्वायर है ना, होल स्क्वायर लिखेंगे। फिर इसके बाद माइनस का निशान है, फिर चार ज्यों का त्यों, फिर ए गुणा सी लिखा है, तो ए की वैल्यू तीन लिखोगे, सी की वैल्यू चार लिखोगे, ठीक है। यहां जब स्क्वायर करोगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर सोलह और अंडर रूट तीन का पूरा तीन हो जाएगा इस प्रकार। फिर इसके बाद माइनस का निशान लगाएं, चार तिया बारह और बारह चौको अड़तालीस, यहां देखो अड़तालीस, ठीक है। और यहां भी देखो सोलह तिया सोलह तिया अड़तालीस होता है, तो अड़तालीस में से तो ये अड़तालीस घटेगा, क्या बचेगा, जीरो बचेगा, जीरो हो जाएगा। अब हमने आपको बताया सेकंड नंबर पे बताया था कि यदि डी का मान शून्य होता है तो समीकरण के मूल वास्तविक तथा समान होते हैं, बराबर होते हैं, दोनों मूल समान होते हैं, है ना। तो आपको यहां लिखना है चूंकि डी का मान शून्य है, चूंकि डी बराबर शून्य, अतः समीकरण के मूल कैसे हैं, वास्तविक, वास्तविक तथा समान होंगे, वास्तविक तथा समान, समान, समान भी कह सकते हो, बराबर कह सकते हो, एक ही बात है, वास्तविक तथा समान होंगे। तो भैया अब, अब हमने ये जान लिया कि इसके मूल वास्तविक हैं और समान हैं, तो अब उन समान हैं कौन कौन से मूल, उन मूलों को ज्ञात भी करना है। ऐसा प्रश्न में कहा गया है कि यदि मूलों का अस्तित्व है तो मूलों को ज्ञात करिए, ऐसा कहा गया है। अब हम मूलों को ज्ञात करने के लिए देखो एक श्रीधराचार्य का सूत्र होता है, उस सूत्र का प्रयोग करेंगे।
जो द्विघाती सूत्र है उस सूत्र का नाम अगर बात करें, नाम लें तो नाम है द्विघाती सूत्र, और उस सूत्र का निष्पादन किया है श्रीधराचार्य ने, इसलिए उसका नाम है श्रीधराचार्य सूत्र। X बराबर लिखते हैं minus b plus minus under root, चलो यहां वैसे अगर इसको ऐसे लिखें b square minus four A C, और अगर इसको ऐसे ना लिखें तो इसको डी भी लिख सकते हो, क्योंकि b square minus four A C तो डी है, तो इसको डी लिख दो, और बटे में यहां लिख दें टू ए। ये हमारे पास श्रीधराचार्य का सूत्र है। इस सूत्र से हमें क्या करना है, x की वैल्यू ज्ञात करनी है, और जो x के मान है वही समीकरण के मूल होते हैं, सीधी बात है। तो देखो x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बी का मान बताओ भाई कितना है, b का मान देखो ये लिखा है माइनस चार अंडर रूट तीन, तो b के जगह पे हमें माइनस चार अंडर रूट तीन लिखना है, और ये माइनस माइनस का गुणा क्या हो जाएगा, देखो प्लस हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका प्लस माइनस ठीक लिखा है, अंडर रूट का निशान लगाएं, d का मान देखो जीरो हमने निकाला है, जीरो लिख दें, बटे में टू इंटू ए, ए का मान कितना लिखोगे, ए का मान देखो तीन लिखोगे, तीन लिख दें। तो इस तरीके से ये x का मान जो हमें मिलेगा वो मिल जाएगा चार अंडर रूट तीन बटे में दो गुणे तीन, यहां दो से इस दो को आप कैंसिल कर सकते हो दो बार, ठीक है, दो से चार कितने बार कैंसिल होगा, दो बार। तो x का मान हमें मिल जाएगा दो अंडर रूट तीन बटे तीन। ये देखो x का एक मान मिला है, दूसरा मूल भी इतना ही होगा, दूसरा मान होगा वो भी x का इतना ही मान होगा, मतलब दोनों मूल चूंकि समान होते हैं, हमने बताया कि अगर d का मान जीरो होता है तो दोनों मूल क्या होते हैं, समान। तो आपको यहां लिखना है दोनों समान मूल इतने ही होंगे, है ना, दोनों मूल, दोनों मूल कितने होंगे, एक मूल होगा दो अंडर रूट तीन बटे तीन तथा दूसरा मूल भी इतना ही होगा, दो अंडर रूट तीन बटे तीन होंगे। ठीक, इस प्रकार से देखो ये आंसर है। ठीक है, इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर आपका पहले प्रश्न का दूसरा पार्ट कंप्लीट होता है। ठीक है, इसको भैया नोट कर लो अच्छे से। अब इसके बाद एक तीसरा पार्ट है, मेरे ख्याल से इसको आप बड़े आराम से खुद कर सकते हो, हैं, आपके लिए छोड़ देते हैं। आप उसको क्या करोगे, पहले वही काम करना है, समीकरण लिखना है, A X square plus B X plus C बराबर जीरो से तुलना करनी है, ए बी सी के मान निकालना है, फिर विविध कर ये निकालना है, और फिर देखना है कि मूलों की प्रकृति उसकी क्या है, मूल बराबर हैं, वास्तविक हैं, अलग अलग हैं, क्या है वो आपको चेक करना है, और फिर अगर मूलों का अस्तित्व है तो इस सूत्र से मूलों को ज्ञात करके बताना। ठीक है, चलो इसके बाद हम पहुंचते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, दूसरे पार्ट। ठीक है, इसको रब कर दें।
प्रश्न संख्या जो दूसरा है देखो उसको ध्यान से पढ़ें, ध्यान से पढ़ें, पहले प्रश्न को अच्छे से पढ़ लिया करो जरूर, है ना, फिर समझ में आने लगता है कि हमसे प्रश्न में क्या पूछा गया है। तो यह है दूसरा प्रश्न, इसमें लिखा हुआ है समीकरण दो एक्स स्क्वायर और प्लस में है के एक्स और ये है प्लस का तीन, है ना, प्लस में तीन और बराबर जीरो। ये दूसरे प्रश्न का पहला प्रश्न सवाल है, है ना। इसमें हमसे कहा गया है कि इस समीकरण के मूल समान है और हमें के का मान बताना, यही तो है। तो चलो कोई बात नहीं, अगर समीकरण के मूल समान है इसका मतलब इसका विविध कर शून्य है, हमने आपको बताया है। यहां हमें सबसे पहले a x square plus b x plus c बराबर जीरो से इसकी तुलना करनी है। तुलना करने पर तो अगर a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना करोगे तो ए का मान हमें दो मिलेगा, बी का मान हमें के मिलेगा और सी का मान देखो तीन मिलेगा। ठीक है, अब यहां विविध कर निकालेंगे अर्थात डी निकालेंगे। डी बराबर होता कितना है, b square minus four a c होता है। यहां बी की वैल्यू देखो हम के लिखेंगे, के स्क्वायर लिख दें, फिर माइनस का निशान, फिर चार अपना ज्यों का त्यों, ए का मान हम दो लिखेंगे, सी का मान हम तीन लिखेंगे। तो हमें देखो के स्क्वायर माइनस चार दूनी आठ और आठ दिया चौबीस, यहां देखो कितना मिल जाएगा, के स्क्वायर माइनस चौबीस, डी की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, अब यहां देखो चूंकि समीकरण के मूल हमें समान दिए गए हैं, समीकरण के मूल कैसे हैं, समीकरण के मूल समान हैं या बराबर हैं, कुछ भी आप लिख सकते हो, समान है या बराबर है, एक ही बात है। ठीक है, समीकरण के मूल बराबर हैं, अतः अगर समीकरण के मूल बराबर होते हैं तो हमें पता है कि उसका विविध कर शून्य होता है, तो d बराबर जीरो होता है। तो d की वैल्यू कितनी है, के स्क्वायर माइनस चौबीस है, वो बराबर हमें जीरो लिखना है। D का मान क्या लिखना है, जीरो। D का मान कितना है, के स्क्वायर माइनस चौबीस, इसको हमें क्या लिखना है, जीरो। यहां से अगर हम के स्क्वायर का मान निकालें तो देखो माइनस का चौबीस इधर जाएगा, प्लस का चौबीस हो जाएगा, तो बताओ के का मान कितना हो जाएगा। वर्गमूल लेंगे, प्लस माइनस का निशान लगाओगे, छह चौको चौबीस होता है, चार का वर्गमूल आ जाएगा और छह का नहीं आएगा, मतलब अंडर रूट छह लिख दें। तो यहां से के की वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, प्लस माइनस दो रूट छह मिलेगी, जो कि हमसे सवाल में पूछा गया है। के का मान बताइए जिसके लिए समीकरण के मूल बराबर हैं, ये प्रश्न कहता है ना। तो के का मान ये देखो दो अंडर रूट छह हमने निकाला है, इस के के मान के लिए समीकरण के मूल कैसे हो जाएंगे, बराबर, अर्थात डी का मान शून्य हो जाएगा। अगर ये के का मान दो अंडर रूट छह यहां लिख दिया जाए तो निश्चित रूप से डी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो बस हमें यहां पर ऐसे कुछ करके नहीं दिखाना है, केवल के का मान हमें ज्ञात करके यहां पर बताना है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जो दिया गया विविध कर हमने निकाला है उस विविध कर को हम जीरो के बराबर लिखेंगे, क्योंकि क्योंकि समीकरण के मूल बराबर हैं, और अगर बराबर होते हैं तो d बराबर जीरो होता है। तो बस d का मान जो हमने निकाला उसको हमने जीरो लिख दिया, k का मान हमें प्लस माइनस दो अंडर रूट छह मिल गया। ठीक है, इसको नोट कर लो भाई। इसी के साथ जो आपका सेकंड पार्ट दिया गया है, बिल्कुल सेम प्रोसेस इसमें भी करनी है, देखो करके लेकिन दिखाएंगे, थोड़ा सा अंतर है ना इसलिए। ठीक है, इसको रब कर दें, इसको रब कर देते हैं, इसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं। देखिए ये है आपके पास इसका सेकंड पार्ट, इसमें दिया गया है समीकरण ये है के एक्स, कितना दिया है के एक्स, और ब्रैकेट में है x minus two, x minus two और प्लस में सिक्स और बराबर में जीरो। ठीक है, ये आपका एक द्विघात समीकरण है। भैया पहले तो इसको हम मानक रूप में बनाएंगे, क्या करेंगे, इसको हम मानक रूप में बनाएंगे, के एक्स का अंदर मल्टीपल कर दें तो के एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस के एक्स का दो में गुणा करेंगे तो दो के एक्स हो जाएगा, प्लस छह अपना ज्यों का त्यों बराबर जीरो। अब द्विघात समीकरण का रूप बन बन गया। ये द्विघात समीकरण का रूप होता है, इसको a x square plus b x plus c बराबर जीरो से इसकी तुलना करके हम ए बी सी के मान निकालेंगे। तुलना करने पर यहां देखिए ए की वैल्यू हमें मिल जाएगी के, ए बराबर के, और बी बराबर हमें माइनस में दो के मिलेगा, सी बराबर यहां पर छह मिलेगा। ठीक है, अब यहां से हम विविध कर डी निकालेंगे, ये होता है b square minus four a c, और बी की वैल्यू यहां देखो कितनी है, माइनस दो के है, इसका स्क्वायर लगाओ, फिर माइनस का निशान लिखो, फिर चार लिख दो। ए और सी के मान, ए का मान यहाँ के है और सी का मान यहाँ छह है। ठीक है, तो यहां देख सकते हो माइनस का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर चार, के का स्क्वायर के स्क्वायर माइनस का छह चौको चौबीस के लिखना है। ये हमने निकाला डी का मान। अब प्रश्न कहता है समीकरण के मूल समान है, तो यहां लिख दें चूंकि समीकरण के मूल, समीकरण के मूल क्या हैं, बराबर हैं, समीकरण के मूल बराबर हैं, और अगर समीकरण के मूल बराबर हैं इसका मतलब डी का मान क्या है, जीरो है, डी बराबर जीरो लिख दें। तो बस जो डी की वैल्यू आई उसको जीरो लिखना है, अर्थात चार के स्क्वायर माइनस में चौबीस के और बराबर यहां क्या लिखना है, जीरो। यहां इन दोनों जगह से हमें चार के कॉमन मिल जाएगा, कितना मिलेगा, चार के कॉमन, तो यहां मिलेगा हमें के फिर माइनस चार छंग चौबीस, छह बार ये कैंसिल हो जाएगा, बराबर में जीरो लिखें। अब देखिए यहां से अगर चार के बराबर जीरो लिखोगे तो के का मान हमें जीरो मिल जाएगा, अगर के माइनस छह बराबर जीरो लिखोगे तब के की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, छह मिल जाएगी। तो यहां पर यही दोनों मान हमारे आंसर में आएंगे, मतलब यही दोनों बातें हमसे पूछी गई। के का मान बताइए, तो के का मान जीरो हो सकता है या के का मान छह हो सकता है, जीरो या छह। आंसर में आपको क्या लिखना है, के बराबर जीरो या छह।
ठीक है बच्चों, इस प्रकार से ये क्वेश्चन नंबर दूसरे प्रश्न का दूसरा पार्ट, ठीक है, इसको नोट करो भाई। इसके बाद अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर, ठीक है, इसको रब कर देते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं। देखो तीसरा प्रश्न अब इबारत के रूप में लिखा है, यहां पर इसको समझना है, बड़े आराम से प्रश्न को पढ़ना है, तर, मतलब तसल्ली वक्त पढ़ना है, तब हमें ये पता चल जाएगा कि हमें प्रश्न में क्या दिया गया है और हमसे क्या पूछा गया है। तो यहाँ तीसरा प्रश्न है, क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी हो? देखो प्रश्न बड़े आराम से पढ़ना है, बड़े आराम से, है ना। इसमें लिखा है क्या ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई की दोगुनी हो और जिसका क्षेत्रफल 800 वर्ग मीटर हो। क्षेत्रफल कितना हो? 800 वर्ग मीटर हो, उसकी लंबाई चौड़ाई ज्ञात करनी है। देखो एकदम आसान तरीके से एक चित्र बना लो भाई, आसान से समझ में आएगी बात, पूरी बात बिल्कुल आसान से समझ में आएगी। ये आपकी कोई आयताकार बगिया है और इस आयताकार बगिया में प्रश्न कहता है कि जो उसकी लंबाई है वो चौड़ाई की दो गुनी है। देखो ये वाली चौड़ाई है, देखो ये चौड़ाई तो है, ये चौड़ाई को अगर हम एक्स मीटर मान लें, एक्स मीटर मान लें, चौड़ाई को क्या मान लें, एक्स मीटर, तो ये देखो जो लंबाई वाली भुजा है वो कितनी हो जाएगी। प्रश्न कहता है दो गुनी है, चौड़ाई की दो गुनी है, चौड़ाई एक्स है तो उसकी दो गुनी कितनी हो गई, दो एक्स हो गई, तो इसकी जो लंबाई है वो दो एक्स मीटर हो जाएगी, ये पक्की बात है, ठीक है। और उसका क्षेत्रफल भी प्रश्न में दिया गया है, इस पूरे का क्षेत्रफल देखो ध्यान दें, इसका जो क्षेत्रफल है वो हमें दिया गया है, कितना दिया गया है, 800 वर्ग मीटर। कितना दिया गया है, 800 वर्ग मीटर इसका क्षेत्रफल दिया गया है। इतनी बातें हमें देखो प्रश्न में यहां पर, यहां पर एक शर्त तो देखो ये दी गई है, देखो यहां लिख देते हैं माना, ये है क्वेश्चन नंबर तीन, यहां लिख दें माना आयताकार बगिया, आयताकार बगिया, आयताकार बगिया की चौड़ाई को हमने देखो x माना है, चौड़ाई बराबर कितना माना है, x मीटर। तो प्रश्न के अनुसार लंबाई कितनी हो जाएगी, तब यहां लिख दें लंबाई बराबर कितनी हो जाएगी, दो गुनी मतलब दो एक्स मीटर हो जाएगी, ठीक है। यहां पर लिख दें बगिया का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, आपको लिखना है बगिया का क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल बराबर आपको अच्छे से पता है, तो चलो पहले लिख देते हैं क्षेत्रफल कितना है 800, कितना दिया गया है 800 वर्ग मीटर, और क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, तो लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर ये 800 लिख दें। लंबाई की वैल्यू यहां हमने निकाली है टू एक्स, और चौड़ाई की वैल्यू कितनी है एक्स, और बराबर यहां लिख दें 800। देखो कितना आसान बात बन गई, बिल्कुल आसान बात। एक्स और एक्स का गुणा करोगे एक्स स्क्वायर मिलेगा, दो यहां से हटाओ दो का भाग हो जाएगा 800 बटे में दो लिखो, एक्स स्क्वायर बराबर अब यहां पर देखो दो का भाग चला जाएगा 400 बचेगा। अब वर्गमूल लें तो x बराबर कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा। वैसे तो प्लस माइनस बीस लिखना है, लेकिन चूंकि ये जो x है वो क्या है चौड़ाई है, चौड़ाई ऋणात्मक तो होती नहीं है, तो इसलिए आपको 20 लिखना है। मतलब चौड़ाई बराबर आपको क्या लिखना है 20 मीटर। बगिया की जो चौड़ाई है 20 मीटर हो गई। अब बताओ लंबाई कितनी होगी, लंबाई इसकी दो गुनी है, देखो प्रश्न कहता है, तो लंबाई बराबर हो जाएगी दो गुणे बीस, दो गुणे बीस मतलब 40 मीटर, लंबाई 40 मीटर, चौड़ाई 20 मीटर। देखो आंसर आ गया, है ना सिंपल, एकदम सिंपल। देखो सारी बातें आपको समझ में तब आएंगी जब आप मन से प्रश्न को अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है, इसको नोट कर लें। आगे अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। देखो क्या लिखा है, क्या निम्न स्थिति संभव है, यदि है तो उनकी वर्तमान आयु बताइए। ठीक है, पहले सवाल पढ़ें और इससे पहले हम बोर्ड साफ कर दें, है ना, कर दें। चलो अब देखिए क्वेश्चन नंबर आगे आपके पास है चौथा प्रश्न। तो वर्तमान आयु हमें ज्ञात करनी है। लिखा है दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है। दो मित्र हैं, उनकी आयु का योग कितना है 20 वर्ष है। चार वर्ष पूर्व उनकी आयु वर्षों में का गुणनफल 48 था। चार वर्ष पहले की बात करी गई, तब आयु दोनों का आयु निकाल के उनका गुणनफल बराबर 48 था। लेकिन आज की स्थिति में कहा गया है कि उनकी आयु का योग कितना है 20 वर्ष है। देखो ध्यान दें, हम ये लिख देते हैं, ये है क्वेश्चन नंबर चार और यहां लिख देते हैं एक मित्र की आयु पहले लिख दें, माना एक मित्र की आयु, मान लेते हैं कि एक मित्र की जो आयु है वो है एक्स वर्ष। कितनी है, एक्स वर्ष है। ठीक है, अब बताओ अब दूसरे मित्र की आयु कितनी हो जाएगी, इसलिए दूसरे मित्र की आयु, दूसरे मित्र की आयु बराबर कितनी हो जाएगी। देखो ध्यान दें, ऐसे ना समझ में आए तो ऐसे समझो, एक मित्र ये है और एक मित्र ये है, इनके दोनों की आयु जब जोड़ दी जाए तो 20 वर्ष की है ये दोनों। इसके पहले वाले को हमने मान लिया कि इसकी आयु एक्स वर्ष है, हम दूसरे वाले की आयु निकालना चाहते हैं, बराबर 20 लिख दें तो दूसरे वाले की आयु कितनी हो जाएगी, 20 माइनस एक्स हो जाएगी, ये प्लस का एक्स इधर जाएगा माइनस का एक्स हो जाएगा। तो यहां पर दूसरे मित्र की आयु बराबर हम लिखेंगे कितनी, 20 माइनस एक्स वर्ष लिख दें। देखो इस प्रकार, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। बताओ भाई, इतना क्लियर? इससे आगे बढ़े। पहले मित्र की आयु एक्स वर्ष है, दूसरे मित्र की आयु 20 माइनस एक्स वर्ष हो जाएगी। ठीक है, अब यहां से आगे की ओर एक दूसरा प्रश्न जो कहता है, दूसरी शर्त जो है उस पर हम चलते हैं। दूसरी शर्त यह है कि चार वर्ष पूर्व की दोनों की उम्रें बताओ। जैसे अभी आप पंद्रह साल के हो, चार वर्ष पहले आप ग्यारह साल के थे, मतलब चार वर्ष कम हो जाएगी। पहले की अगर उम्र निकलवाई जाए तो आपको घटाना होता है। यहां चार वर्ष पूर्व की उम्रें निकल निकालनी है तो यहां इसमें से चार घटाओ, इसमें से चार घटाओ, तो यहां हम लिखेंगे चार वर्ष पूर्व पहले मित्र, पहले मित्र की आयु, की आयु चार वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु कितनी हो जाएगी, x में से चार कम कर दें, ये हो जाएगी चार वर्ष पूर्व इस पहले वाले मित्र की आयु, और दूसरे वाले मित्र की आयु चार वर्ष पूर्व, चार वर्ष पूर्व दूसरे मित्र की जो आयु है वो हो जाएगी 20 माइनस एक्स में से चार कम कर दो, 20 माइनस एक्स है इसमें से भी चार कम करें तो यहां पर ये हो जाएगी 16 माइनस एक्स वर्ष का ये दूसरा मित्र हो जाएगा 16 माइनस एक्स वर्ष। ठीक है, अब प्रश्न कहता है कि जो चार वर्ष पहले की आयु है इनका दोनों का गुणनफल कर दें, और दोनों का गुणनफल बराबर प्रश्न में दिया गया है कितना, देखो 48 दिया गया। दोनों है चार वर्ष पूर्व उनकी आयु वर्षों में का गुणनफल 48 है, तो यहां पर इनकी आयु जो वर्षों में निकाली है उनका गुणनफल आपको कितना लिखना है 48। यहां लिख दें प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या करना है, x minus चार ये पहले मित्र की आयु, चार वर्ष पूर्व की पहले मित्र की आयु ये है, और चार वर्ष पूर्व दूसरे मित्र की आयु ये है कितनी, सोलह माइनस एक्स, इनका दोनों का गुणनफल बराबर आपको अड़तालीस लिखना है। देखो सिंपल सी बात, ठीक है, बस इनको यहां गुणा करोगे आपको एक द्विघात समीकरण मिल जाएगा। देखो x का पहले गुणा करो सोलह में तो सोलह एक्स लिखोगे, x का गुणा x में करोगे तो माइनस एक्स स्क्वायर लिखोगे, तो यहां पर माइनस और चार का सोलह में गुणा करोगे चौसठ, ठीक है, सोलह चौको चौसठ, और ये माइनस माइनस प्लस और चार का x में गुणा चार एक्स लिखना है, और यहां बराबर में क्या लिखोगे अड़तालीस। ठीक है, इसको देखो हल करोगे तो एक्स स्क्वायर इधर ले जाओ, प्लस का हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये चार एक्स और सोलह एक्स बीस एक्स हो जाएगा, लेकिन इधर ले जाओगे तो माइनस का बीस एक्स लिखना है, और ये चौंसठ माइनस का है इधर जाएगा प्लस का चौंसठ हो जाएगा, और अड़तालीस लिखा है बराबर में जीरो लिख दें।
तो एक्स स्क्वायर माइनस में बीस एक्स और प्लस यहाँ जोड़ दें आठ चार बारह, छः चार दस और एक ग्यारह, मतलब एक सौ बारह बराबर जीरो। अब मेरे ख्याल से हम ना लगाएं तो भी आप सवाल लगा सकते हो बड़े आराम, है ना। यहाँ देखिए एक सौ बारह है, इसके गुणनखंड करें और जोड़ने पे हमें कितना ले आना है बीस। गुणनखंड विधि से इसको हल कर दें, कोई जरूरी नहीं है कि हम सूत्र से करें या पूर्ण वर्ग से करें, कोई मतलब नहीं। यहाँ पर हम 120 के 112 के ऐसे गुणनखंड कर दें जिससे कि जोड़ने से हमें 20 मिल जाए, कर सकते हो, है ना। इसको आप कर लें, x का जो मान निकलेगा वो एक मित्र की आयु हो जाएगी, उसको 20 में से घटाओगे दूसरे मित्र की आयु हो जाएगी। इसको हम आपके लिए छोड़ देते हैं, ठीक है, ठीक है, चलो इसको नोट कर लें। इसके बाद अब फाइनल आपके पास एक अंतिम प्रश्न रहता है, क्वेश्चन नंबर है पांच, ठीक है, इसको भी रब कर दें, कर दें भाई, चलो इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ठीक है। हाँ, आगे क्वेश्चन नंबर पांच देखो, क्वेश्चन नंबर पांच देखो, यहां पर पांचवें प्रश्न में यह है पांचवा प्रश्न, और इसमें हमसे कहा गया है कि क्या परिमाप 80 मीटर तथा क्षेत्रफल 400 वर्ग मीटर के एक पार्क को बनाना संभव है। देखो उस पार्क का परिमाप है 80 मीटर और उसका क्षेत्रफल है 400 वर्ग मीटर, ऐसे पार्क को हमें बनाना है। और आगे लिखा है यदि है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई बताइए। देखो ध्यान दें, बड़े आराम से देखो ध्यान दें। माना पार्क की चलो लंबाई मान लेते हैं, लंबाई बराबर x मीटर है, क्या मान ली हमने लंबाई x मीटर। अच्छा परिमाप बताओ कितना होता है, परिमाप बराबर, परिमाप जो होता है किसी पार्क का परिमाप, उसको हम ऐसे लिखते हैं दो लंबाई प्लस चौड़ाई, ऐसे ही तो लिखते हैं। प्रश्न के अनुसार परिमाप हमें दिया गया है, कितना परिमाप दिया है, अस्सी मीटर दिया गया है। तो परिमाप हमें लिखना है 80 मीटर बराबर में दो और लंबाई को हमने x मान लिया है, प्लस चौड़ाई यहां से हम ज्ञात कर सकते हैं, देखो कर सकते हैं कि नहीं। तो बड़े आराम से पहले हम दो, दो को यहां से हटा दें, तो गुणा वाला ये इधर जाएगा तो भाग में आएगा, मतलब यहां 40 हो जाएगा, 80 में दो का भाग कितना मिलेगा 40। यहाँ बराबर का निशान लगाओ और ये x प्लस ये चौड़ाई लिख दो ज्यों की त्यों। अब चौड़ाई बराबर अगर निकालनी है तो x इधर ले आओगे, घट जाएगा, 40 माइनस एक्स हो जाएगा। यहां आपको लिखना है चौड़ाई बराबर 40 माइनस एक्स। ये देखो आप चौड़ाई मिल गई, लंबाई हमारे पास ये है, ये वाली चौड़ाई हमारे पास ये है। अब लंबाई चौड़ाई जब दोनों मिल गई तो हमें क्षेत्रफल निकालने से कोई रोका ही नहीं सकता, क्षेत्रफल तो बड़े आराम से निकाल सकते हो। देखो यहां लिखें पार्क का क्षेत्रफल, हमें ऐसा दिया गया है, दिया है पार्क का क्षेत्रफल, पार्क का क्षेत्रफल बराबर कितना दिया गया है, 400 वर्ग मीटर दिया गया है, 400 वर्ग मीटर। पार्क का क्षेत्रफल बराबर कितना दिया गया है, 400 वर्ग मीटर। और पार्क का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर यहां लिख दें कितना, 400, ये हमें दिया गया है। अब लंबाई को हमने x मान लिया है और चौड़ाई हमने 40 माइनस एक्स निकाल रखी है, बराबर लिख दें यहां 400। देखो ठीक, x का अंदर गुणा करोगे 40x माइनस एक्स और x का गुणा एक्स स्क्वायर और इधर बराबर लिख दें 400। ठीक है, इन दोनों पदों को अगर इधर ले जाएं तो यहां देखो माइनस है, इधर ले जाओगे प्लस का एक्स स्क्वायर, ये 40x इधर ले जाओगे माइनस का 40x लिखना है, प्लस में 400 ठीक लिखा है, 400 अपना ज्यों का त्यों बराबर में जीरो। ठीक है, अब बड़े आराम से देखो देख सकते हो यहां ये पूर्ण वर्ग राशि लिखी है। देखो ये पूरा व्यंजक जो लिखा है पूर्ण वर्ग है, इसको हम x माइनस बीस का होल वर्ग लिख सकते हैं। देखो ध्यान दें, लिख सकते कि नहीं? देखो x का स्क्वायर और यहां पर देखो इन दोनों के गुणा का दूना आपको यहां देखना है, है ना। यहां पर इन दोनों पदों का गुणा का दूना है और यहां दूसरा पद है 20, इसका स्क्वायर 20 का स्क्वायर 400 होता है। ठीक है, तो x माइनस बीस का होल स्क्वायर बराबर जीरो, अगर इसका वर्गमूल लें तो x माइनस बीस बराबर जीरो और x बराबर यहां से हमें देखो 20 मिलेगा। x का मतलब क्या है, लंबाई, क्या है, लंबाई, लंबाई बराबर इसकी कितनी हो जाएगी, 20 मीटर। अच्छा चौड़ाई कितनी, देखो ध्यान दें चौड़ाई कितनी है, चौड़ाई ये लिखी है 40 माइनस बीस, तो 40 माइनस एक्स है और x का मान 20 है, तो 40 माइनस बीस का मतलब 20। लंबाई भी 20 मीटर है, चौड़ाई भी 20 मीटर है, इसका मतलब ये आपका वर्ग है, वर्गाकार पार्क है। पार्क कैसा है, लंबाई और चौड़ाई जब बराबर है इसका मतलब पार्क वर्गाकार है। यही हमसे पूछा गया था कि पार्क की लंबाई कितनी है, पार्क की चौड़ाई कितनी है। आपको बताना है पार्क की लंबाई 20 मीटर, पार्क की चौड़ाई 20 मीटर होगी। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आज हम कह सकते हैं द्विघात समीकरण पूरा एकदम फिनिश होता है। कहीं किसी प्रकार की कोई समस्या है तो कभी कमेंट करके पूछ लिया करो भाई, है ना। हमने आपको बहुत बार बताया कि भैया कमेंट जरूर किया करो अगर किसी प्रकार की कोई समस्या है, और अगर समस्या नहीं है तो वीडियो को लाइक करके और कमेंट में ये बताया करो कि भैया हमें सब कुछ समझ में आ गया, क्या दिक्कत है, है ना। तो एक बार फिर से अपील करता हूं कि भैया वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। ठीक है, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।